हेलो फ्रेंड्स, मैं राधिका देवांगन आज आपको बताने जा रही हूँ क्लास ट्वेल्थ अकाउंटेंसी का important question chapter number five. सबसे पहला क्वेश्चन आपका इसमें है, अंश पूंजी से क्या आशय है? कंपनी की अंश पूंजी, कंपनी की जो कुल पूंजी होती है वो क्या होती है? छोटी छोटी इकाइयों में विभक्त होती है। एक इकाई को अंश तथा कुल राशि को क्या बोलते हैं? अंश पूंजी बोलते हैं। सामान्यतः यह क्या होता है? जनता को अंश पत्र निर्गमित कर प्राप्त की जाती है। देखो अंश पूंजी क्या होता है, जैसे मान के चलिए क्वेश्चन में आप देखे होंगे जनरली लिखा रहता है कि कंपनी की जो अंश पूंजी कितनी है, एक लाख रुपए, और वो क्या है, दस हज़ार अंशों में विभक्त है दस रुपए वाली। तो जो आपका जो टोटल अमाउंट होता है, है ना, जो, जो होता है जैसे एक लाख रुपए, वो क्या होता है आपका अंश पूंजी होता है। फिर है अंश क्या अभिप्राय है। अंश क्या होता है? शेयर कैपिटल जो होता है अंश पूंजी, उसका छोटा छोटा टुकड़ा होता है, है ना। अविभाजित इकाइयों में क्या होती है, बटी होती है। जैसे मान के चलिए अब कहा जाता है एक अंश दस रुपये का है, बीस रुपये का है, ये क्या होता है, अंश होता है। मतलब कुल पूंजी का एक छोटा सा हिस्सा जो होता है वो क्या होता है, अंश होता है। फिर है अंश प्रमाण पत्र। अंश प्रमाण पत्र, अंश प्रमाण पत्र से क्या आशय है? तो अंश प्रमाण पत्र क्या होता है, जो अंशधारी जो क्या करते हैं, अंश लेते हैं, उन, उनको अंश सर्टिफिकेट दिया जाए, उनको शेयर सर्टिफिकेट दिया जाता है, जिसमें उस व्यक्ति के द्वारा, उस अंशधारी के द्वारा खरीदे गए अंश एवं अंशों की संख्या, अंशों का मूल्य उसके नाम सहित उल्लेख रहता है। फिर है समता अंश से क्या अभिप्राय है? समता अंश, अब देखिए अंश जो है दो प्रकार के होते हैं आपके शेयर, एक इक्विटी एक preference. Preference share, equity share. Equity share क्या होता है आपका, ये ऐसे शेयर होते हैं जिनको क्या है, जिनको पूर्वाधिकार प्राप्त नहीं होता है, है ना। ऐसे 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 अंश जो है समतांश कहलाते हैं, जिनको क्या है लाभ में पूर्वाधिकार, मतलब लाभ में पहले हिस्सा नहीं, मतलब पूर्वाधिकार अंशों के बाद समतांशधारियों को हिस्सा दिया जाता है और इसमें जोखिम अधिक होता है। फिर है समतांशों की दो विशेषताएं। समतांशधारियों को क्या होता है, मत देने का अधिकार होता है और इन अंशों पर लाभांश की दर निश्चित नहीं होती है और इनका भुगतान कंपनी के समापन पर होता है। पहले पूर्वाधिकार अंशों को भुगतान कर देने के बाद समतांशधारियों का भुगतान समापन पर होता है। पूर्वाधिकार अंशों को लाभांश देने के बाद इन्हें लाभांश दिया जाता है। समता समता अंशों के दो लाभ लिखिए। समता अंश में क्या होता है, ये कंपनी के वास्तविक स्वामी होते हैं और समतांशधारी कंपनी के क्या करते हैं, प्रबंध पर नियंत्रण रहता है। फिर वह पूर्वाधिकार अंश को परिभाषित कीजिए। पूर्वाधिकार अंश क्या होता है, ऐसे अंश जिन पर क्या है एक निश्चित दर से आपको लाभांश मिलता है और समापन पर पूंजी वापस करने की, मतलब पूंजी वापस होने की प्राथमिकता होती है। ये क्या होता है, पूर्वाधिकार अंश होता है और इन्हें मताधिकार का, इन्हें मताधिकार नहीं होता है। अवशिष्ट याचना, अवशिष्ट याचना क्या होता है, जैसे कोई शेयर, कोई अंश है, है ना, शेयर है, उस पर क्या है अमाउंट ड्यू हो गया है, किंतु अमाउंट ड्यू कर दिया गया है लेकिन वो अमाउंट मिला नहीं है, मतलब मांगी गई है पर वो अमाउंट हमको प्राप्त नहीं हुआ है, तो वह राशि जो अंशधारी पर देय हो चुकी है और कंपनी ने उसे मांग भी लिया है लेकिन क्या किया है, सामने वाले ने उसे पेमेंट नहीं, भुगतान नहीं किया, यह क्या होती है, अवशिष्ट याचना, कॉल इन एरियर्स कहलाती है। फिर अधिकृत पूंजी, ऑथोराइज कैपिटल, यह कंपनी की कंपनी की पूंजी अधिकृत पूंजी है, इसका उल्लेख कहाँ होता है, पार्श्व सीमा नियम में। कंपनी की पूंजी, कंपनी की अधिकृत पूंजी इस राशि के अंशों का निर्गमन, इससे अधिक अंशों का निर्गमन नहीं कर सकती। फिर है निर्गमित पूंजी। निर्गमित पूंजी से आशय क्या होता है, अधिकृत पूंजी के उस भाग से है जिसे जनता के बीच निर्गमित करने के लिए क्या किया गया है, अधिकृत पूंजी से कम रहती है हमेशा। न्यूनतम या अल्प अभिदान किसे कहते हैं, देखिए जो लिखा है आप उसको पढ़ लेंगे। जैसे मान के चलिए हमने क्या किया, एक हज़ार एक हज़ार अंश, एक हज़ार अंश निर्गमित किए, लेकिन हमको एप्लीकेशन केवल कितने के लिए मिला, अठारह सौ रुपये के लिए मिल सकता है, सॉरी अठारह सौ रुपये बोलती हूँ, है ना। जैसे हमको पाँच सौ रुपये, पाँच हंड्रेड, पाँच सौ के लिए मिला आवेदन, तो क्या हुआ, इसको बोलते हैं अल्प अभिदान, है ना। मतलब जितने अंश हमने निर्गमित किए उनसे हमको कम अंशों के लिए क्या हुआ, आवेदन मिला। फिर है अंशों का आवंटन। अंशों का आवंटन क्या होता है, अंशों के लिए निर्दिष्ट संस्थाएँ व्यक्तियों संस्थाओं से आवेदन पत्र प्राप्त कर लेने के पश्चात, है ना, आवेदन पत्र जब प्राप्त हो जाता है अंशों के लिए तो उसके पश्चात क्या होता है, आवेदन आवेदनों को प्राप्त आवेदकों के आधार पर अंशों को बांटते हैं, उसको आवंटन बोलते हैं। आनुपातिक आवंटन, आनुपातिक आवंटन इसमें क्या होता है, जितना हम आवेदन पत्र निर्गमित, जितना हम अंश को निर्गमित किए रहते हैं उससे अधिक संख्या में हमको उस अंशों की अधिक संख्या में क्या होता है, आवेदन प्राप्त हो जाता है। फिर हम क्या करते हैं, उन्हें एक रेशियो के हिसाब से क्या करते हैं, उन्हें आनुपातिक आवंटन करते हैं। इसमें क्या होता है, आनुपातिक आवंटन में हम जितने अंश निर्गमित, जितने अंश, जितने हम निर्गमित करने के लिए किए हैं अंश, उससे ज़्यादा हमको आवेदन प्राप्त हो, अंशों के लिए आवेदन प्राप्त होते हैं। फिर है लाभांश से क्या आशय है, जब कंपनी अपने अंशधारियों को व्यवसाय से प्राप्त लाभांश एक निश्चित दर से, निश्चित प्रतिशत दर से अंशधारियों को लाभ वितरण क्या करती है, वितरण करती है, जिसे हम क्या बोलते हैं, लाभांश बोलते हैं। पूर्वाधिकार अंशधारियों के लिए क्या होती है, ब्याज की दर पहले से निश्चित होती है, लेकिन समता अंशधारियों के लिए यह नहीं होती, उन्हें केवल लाभ होने पर लाभांश प्राप्त होता है। फिर है कंपनी की परिभाषा। कंपनी क्या होती है, व्यक्तियों का एक ऐच्छिक संघ है जो क्या है, कंपनी एक कृत्रिम द्वारा निर्मित व्यक्ति होता है। इसकी पूंजी हस्तांतरण योग्य अंशों में विभक्त होती है। इसका एक पूर्वाधिकार, इसका एक कॉमन सील होती है, पूर्वाधिकार <coughs> अविच्छिन्न उत्तराधिकार प्राप्त होता है। ये विधानमंडल द्वारा निर्मित कृत्रिम व्यक्ति होती है, है ना। उसका स्वामित्व होता है और उसकी कुछ शर्तें होती हैं। ये क्या होता है, कंपनी होता है। फिर अंशों के हस्तांतरण से क्या आशा है, अब देखिए जब कोई जब कोई अंशधारी क्या करता है, शेयर ले लेता है, ठीक है। फिर वो क्या करता है, जैसे कि मान के चलिए पहले एप्लीकेशन पे अमाउंट होता है वो दिए, वो पेमेंट, फिर उसके बाद <coughs> उसके बाद क्या होता है, जैसे आवंटन पेमेंट कर दिए, फिर उसके बाद जैसे call in arrear, a call call याचना, याचना को उसने यदि पेमेंट नहीं किया, मतलब ये होता है कि जितने अंश में मांगी गई राशि है उसमें से आप क्या कर रहे हो, कुछ राशि दे दिए हो, आधी राशि नहीं दिए हो, तो एक टाइम तक नोटिस देने के बाद क्या होते हैं, उन अंशों पर प्राप्त की गई राशि को जब्त कर लेती है, तो उसको हम लोग क्या बोलते हैं, अंशों का हरण बोलते हैं। फिर अंशों का पुनर्निर्गमन, जब कंपनी हरण किए गए अंशों को क्या करती है, जनता में पुनर्निर्गमित करती है, तो इसे हम क्या बोलते हैं, अंशों का पुनर्निर्गमन। यह पुनर्निर्गमन सममूल्य प्रीमियम या बट्टे पर किया जा सकता है। अंशों के समर्पण से क्या है, जब किसी अंशधारी द्वारा धारण किए गए अंशों पर अपने अधिकारों को स्वेच्छा से त्याग करते हुए क्या करते हैं, कंपनी के समक्ष उन अंशों को समर्पित कर देते हैं, तो इसे हम लोग क्या बोलते हैं, अंशों का समर्पण। इसका लेखा अंशों के अंशों हरण के लेखा के समान ही क्या। संचित पूंजी क्या होती है, निर्गमित पूंजी का वह भाग होता है संचित पूंजी, जिसे हम क्या करते हैं, अंशधारियों के अंशधारियों कंपनी के समापन के समय मांगा जाता है। इसका उपयोग हम क्यों करते हैं, बोनस अंशों के निर्गमन तथा पूंजीगत हानि के अपलेखन के लिए। फिर अब पूंजी संचय किसे कहते हैं, सामान्य लाभ को छोड़कर अन्य पूंजीगत लाभों से जो फंड बनाया जाता है उसे ही हम पूंजी संचय कहते हैं। इसे हम लोग क्या करते हैं, चिट्ठे के लायबिलिटी साइड लिखते हैं और पूंजीगत हानि की पूर्ति बोनस तथा अंशों के निर्गमन के लिए उपयोग करते हैं। फिर अंश हरण की छूट से क्या आशय है, कंपनी के जो संचालक मंडल को जहां कंपनी के अंतर्निर्मित के अंदर दोषी अधिकारियों के अंश का जब्त करने का अधिकार होता है, वहीं उन्हें जब्ती रद्द करने का भी अधिकार होता है। यदि दोषी अंशधारी बकाया रहता है छूट की फीस भुगतान करता है ना। देखो जैसे अंशों का हरण होता है तो क्या करता है, अंशों के हरण के लिए जैसे उनको हरण करने का अधिकार होता है वैसे ही उन्हें क्या होता है कि जब वो सामने वाला पर्सन अगर पेमेंट कर देता है तो क्या करते हैं कि उसको भुगतान करते हैं, उसको जब्ती को क्या कर देते हैं, निरस्त कर देते हैं। फिर है जब्त अंशों के पुनर्निर्गमन को आवंटन क्यों नहीं कहते। जब्त किए गए अंशों के पुनर्निर्गमन को आवंटन नहीं है क्योंकि ये क्या होती है, अंश प्रार्थित पूंजी के भाग नहीं होते हैं। इसी प्रकार के निर्गमन को बिक्री होता है। फिर है कंपनी की चार विशेषताएं। वैधानिक कृत्रिम व्यक्ति, यह एक यह एक प्राकृतिक कृत्रिम व्यक्ति नहीं, एक यह एक प्राकृतिक व्यक्ति नहीं होता, ये विधान द्वारा निर्मित कृत्रिम व्यक्ति होता है। इससे क्या होता है, इसका निर्माण न्यायालय से होता है, मतलब कुछ प्रावधानों के तहत किया जाता है, लेकिन कंपनी भी एक व्यक्ति की भांति कार्य करती है। <clears throat> फिर है ऐच्छिक संघ, कंपनी के अंश खरीदकर कोई भी व्यक्ति स्वेच्छा से कंपनी का सदस्य क्या हो सकता है, बन सकता है। फिर है सीमित दायित्व, अंशधारियों का दायित्व उनके द्वारा खरीदे गए अंशों तक ही सीमित रहता है। फिर है प्रतिनिधि व्यवस्था, कंपनी का संचालन करने के लिए कंपनी के सदस्यों की एक प्रतिनिधि मंडल होता है जिसे संचालक मंडल बोला जाता है। फिर है अंश और स्कंद में तीन अंतर। अंश क्या होता है, अंश का अंकित मूल्य होता है, स्कंद का कोई अंकित मूल्य नहीं होता है।
अंश जो है कंपनी समामेलन के बाद निर्गम, अंश निर्गमित करती है और स्कंद को प्रारंभ में ही निर्गमित किया जा सकता है। अंशधारी कंपनी के सदस्य होते हैं, स्कंदधारी का सदस्य होना आवश्यक नहीं होता है। प्रत्येक अंश की एक निश्चित संख्या होती है, इसकी कोई निश्चित संख्या नहीं होती है। पूर्वाधिकार अंशों की विशेषता, पूर्वाधिकार अंशों पर आय की दर, इनकी ब्याज की दर निश्चित होती है। इनको इनको लाभांश पाने का अधिकार होता है पहले, फिर कंपनी के समापन की स्थिति में इसको पूंजी वापसी की प्राथमिकता होती है और इनको मत देने का अधिकार नहीं होता। फिर है पूर्वाधिकार अंशों के तीन प्रकार को समझाइए। तो यहाँ पे क्या है, संचयी पूर्वाधिकार अंश, असंचयी पूर्वाधिकार अंश, परिवर्तनशील पूर्वाधिकार अंश, अपरिवर्तनशील, शोध्य, अशोध्य, भागयुक्त, है ना। संचयी पूर्व, ऐसे अंश जिन पर लाभ संचित होता है इसको हम लोग क्या बोलते हैं, पूर्वाधिकार अंश कहे जाते हैं। कभी-कभी जब लाभ की अपर्याप्तता के कारण अंशों पर लाभांश नहीं दिया जा सका तो आगामी वर्षों में दिया जाता है। फिर असंचयी, ऐसे अंशों पर निश्चित दर से लाभांश दिया जाता है लेकिन बकाया लाभांश की राशि आगामी वर्षों के लिए संचित नहीं रहती है। फिर है परिवर्तनशील, ऐसे अंश जिन्हें एक निश्चित अवधि में समता अंतों में हम परिवर्तित कर सकते हैं, किया जा सकता है। फिर है पूर्वाधिकार अंशों के किन्हीं तीन लाभों को समझें। पूर्वाधिकार अंशों के प्रबंध सुविधा, इस अंशों के धारकों को कंपनी की प्रबंध व्यवस्था में भाग लेने का अधिकार नहीं होता है, जिससे सीमित लोगों का ही प्रबंध पर नियंत्रण क्या होता है, बना रहता है। फिर है श्रेष्ठ साधन, निश्चित आय चाहने वालों के लिए एक श्रेष्ठ साधन है। फिर मंदी के समय लाभ में गिरावट होने की स्थिति में ये अंश विनियोजकों के लिए अधिक उपयोगी होते हैं। पूर्वाधिकारी अंश के तीन दोष, स्थायी भार, इन इन अंशों पर लाभांश देना अनिवार्य है। कंपनी कंपनी पर लाभांश का स्थायी भार रहता है। मताधिकार न होना, सामान्यतः कंपनी पूर्वाधिकार अंशों को कंपनी में सभा में मत देने का अधिकार नहीं होता है। कम लाभांश, पूर्वाधिकार अंशों पर समता अंशों की तुलना में कम लाभांश दिया जाता है और जोखिम भी कम रहता है यहाँ पर। फिर है अग्रिम याचना। अग्रिम याचना क्या होता है, कॉल पेड इन एडवांस। कभी कभी अंश राशि का भुगतान याचना प्राप्त होने से पूर्व ही कर दिया जाता है। तो इस तरह प्राप्त जो राशि हमको, याचना की राशि हमको आवंटन के समय ही प्राप्त हो जाती है, तो इसे हम लोग क्या बोलते हैं, अग्रिम याचना बोलते हैं, पहले प्राप्त हो जाती है। फिर है कंपनी अधिनियम का टेबल ए इजाजत दे कि ऐसी राशि पर टेबल ए के अनुसार सिक्स प्रतिशत वार्षिक दर से ब्याज देय होता है। फिर अत्याधिक अभिदान, कंपनी आवश्यकता अनुसार अंशों का निर्गमन करती है। कभी कभी ऐसा होता है कि कंपनी जितने अंशों को निर्गमित करती है उससे अधिक अंशों के लिए आवेदन पत्र प्राप्त हो जाते हैं। इस स्थिति को अभि अति अभिदान कहते हैं। ऐसा होने पर संचालकों का आवंटन संबंधी कार्य कुछ कठिन हो जाता है, क्योंकि सभी प्रार्थित प्रार्थी को उनके आवेदन पत्रों के आधार पर अंशों का आवंटन नहीं किया जा सकता। इस स्थिति में संचालक मंडल केवल उतने ही अंशों का आवंटन करते हैं जितने अंश निर्गमन के लिए प्रस्तावित किए गए हैं। फिर है न्यूनतम अभिदान क्या होता है? न्यूनतम अभिदान जब हम क्या करते हैं, जितने अंशों को निर्गमन अंशों के लिए हम लोग मतलब निर्गमित अंश किए हैं, उससे अधिक अंशों के लिए हमें आवेदन प्राप्त होता है, उससे कम अंशों के लिए हमें आवेदन प्राप्त होता है। इसको हम लोग क्या बोलते हैं, न्यूनतम अभिदान। न्यूनतम अभिदान की राशि कितनी होगी यह कंपनी की प्रकृति, आकार आदि पर निर्भर करता है, किंतु फिर भी यह राशि इतनी अवश्य होनी चाहिए जिससे कंपनी के प्रारंभिक रूप में किए जाने वाले का भुगतान किया जा सके। फिर है अंश पूंजी के विभिन्न प्रकारों का संक्षेप में वर्णन कीजिए। अधिकृत पूंजी, अधिकृत पूंजी क्या होती है, जो कंपनी के पार्षद सीमा नियम में जिसका उल्लेख होता है, इसका इससे अधिक पूंजी का निर्गमन नहीं किया जा सकता। निर्गमित पूंजी, निर्गमित पूंजी अधिकृत पूंजी का वह भाग होता है जो जनता में निर्गमित करने के लिए किया जाता है। फिर है याचित पूंजी, प्रार्थित पूंजी का वह भाग जिनकी मांग कंपनी द्वारा की जाती है, याचित पूंजी। फिर अयाचित पूंजी, आवंटित पूंजी का वह भाग जिसे अंशधारियों के द्वारा अंशधारियों से नहीं मांगा गया है। फिर है चुकता पूंजी, याचित पूंजी का वह भाग जिसका भुगतान, जिनका भुगतान अंशधारियों के द्वारा किया गया, कर दिया गया है, उसको चुकता पूंजी बोलते हैं। संचित पूंजी, न मांगी गई पूंजी के उस भाग को संचित पूंजी कहते हैं जिसकी मांग कंपनी के जीवन काल में नहीं की जाती, अपितु ऐसी पूंजी कंपनी के विघटन पर अंशधारियों से मांगी जाती है। फिर कंपनी अपने अंशों को बट्टे पर निर्गमित पूंजी प्रविष्टि भी लिखिए। दशाओं में निर्गमित कर सकती है। इस दशा में होने वाले पूंजी प्रविष्टि भी लिखिए। कंपनी अधिनियम उन्नीस सौ छप्पन की धारा 79 के अनुसार कंपनी निम्नांकित शर्तों का पालन करके अंशों को बट्टे पर निर्गमित कर सकती है। जैसे कंपनी की व्यापार प्रारंभ किए हुए एक वर्ष समय पूर्ण होना चाहिए। इस संबंध में कंपनी साधारण सभा में प्रस्ताव पारित किया जाना चाहिए तथा कंपनी लॉ बोर्ड की स्वीकृति की जानी चाहिए। बट्टे की राशि दस प्रतिशत से अधिक नहीं होनी चाहिए। परिस्थिति में लॉ बोर्ड की अनुमति से भी अधिक की जा सकती है। ऐसा निर्गमन कंपनी द्वारा लॉ बोर्ड की अनुमति के दो माह के भीतर होना चाहिए। फिर है आपका अंश आवंटन खाता विकलन अंश बट्टे खाते से, ए अंश बट्टा खाता विकलन अंश पूंजी खाते से। फिर अंशों के हरण का समय, अंशों के हरण, अंश, अंशों के लिए जितनी राशि मांगी गई है उनमें से जब कोई अंशधारी कंपनी द्वारा मांगी गई, देखो मैं आपको उदाहरण उदाहरण में समझाती हूँ। जैसे मान के चलिए, जैसे दस रुपये का शेयर था तो एक दो रुपये आवेदन पे मांग लिया गया, दो रुपये आवंटन पे मांग लिया, दो रुपये आवंटन पे मांग लिया गया। अब जितना अमाउंट बचा है उसको क्या कर रहा है, जो अंशधारी है वो दे नहीं रहा है ना, तो क्या करते हैं उसको नोटिस देते हैं चौदह दिन के अंदर। फिर उसके क्या है ब्याज सहित निर्धारित तिथि भुगतान के लिए कहते हैं। बशर्ते कंपनी से द्वारा इस प्रकार के अधिकार प्राप्त है कि नोटिस को अंशधारी वह भुगतान पे नहीं कर सकता तो उसके अंश को जब्त कर लेते हैं। समता अंश एवं पूर्वाधिकार अंश में अंतर। लाभांश की दर, इसमें लाभांश की दर क्या होती है, बढ़ती घटती रहती है, इसमें एक निश्चित रहता है लाभांश का, इसमें लाभांश देने के पश्चात ही लाभांश देते हैं। और इसमें समता अंशों को पहले लाभांश का भुगतान किया जाता है, इसमें समता अंशों को पहले भुगतान किया, पूर्वाधिकार अंशों को पहले भुगतान किया जाता है। फिर ऐसे अंशों जो समतांश होते हैं उस पर आय निश्चित नहीं रहती है, पूर्वाधिकार अंशों पर आय निश्चित रहती है। अंकित मूल्य, इस इस प्रकार अंशों का अंकित मूल्य कम होता है, ऐसे अंकित अंशों का अंकित मूल्य अधिक होता है। ऐसे अंशों पर अधिक सट्टा होता है और इस प्रकार के अंशों पर नाम मात्र का सट्टा होता है। फिर है भुगतान में प्राथमिकता, समतांशधारी को प्राथमिकता प्राप्त नहीं होती है और इनके बाद प्राप्त इनको पूर्वाधिकार अंशों को प्राथमिकता प्राप्त होती है। धन्यवाद। एग्ज़ाम की दृष्टि से ये क्वेश्चन आपके बहुत इंपॉर्टेंट है, तो आप इसका अच्छे से जो चीज़ समझ में नहीं आएगा आप कमेंट बॉक्स में।